नमस्कार मित्रों, मैं ममता बाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardening art और आज के वीडियो का विषय एक जुगाड़ है। जी हाँ, आज जुगाड़ से एक ग्रो बैग बनाया है। जब भी हम टेरेस पर गार्डनिंग करते हैं तो कितने ही गमले खरीद लें, कितने ही ग्रो बैग खरीद लें, कमी बनी ही रहती है। तो बस आज ऐसे ही मेरी एक पुराने स्कर्ट पर नज़र गई जो फट चुका था, तो आज उसको हमने इस्तेमाल किया है और उसका एक बहुत बढ़िया शानदार मजबूत सा ग्रो बैग बना है। क्योंकि ये जो कपड़ा है जो हम जीन्स पहनते हैं उस तरह का डेनिम का कपड़ा है ये, और पुराना फटा हुआ ये स्कर्ट है जिसका हमने एक शानदार ग्रो बैग बनाया है। पौधा लगना बाकी है अभी। देखिए आप किस तरह बनाया है, मैं आपको डिटेल में समझा देती हूँ। ज़्यादा कुछ करना ही नहीं पड़ा क्योंकि स्कर्ट की शेप ही ऐसी होती है। ये देखिए इसमें इलास्टिक है, इस जगह ऊपर से सकरा होता है, नीचे से चौड़ा नेचुरली होता है। देखिए एक बार फिर से बताते हैं, कुछ नहीं, बस बस आसानी से पकड़ा और इकट्ठा किया, प्लेट्स डाली और बांधने का एक स्पेशल तरीका है, वो ज़रूर देखें आप, थोड़ा सा आर्टिस्टिक ढंग से, जो वो भी जुगाड़ ही है जो हमारी पैकिंग वाला रस्सी आती है। ये देखिए इस तरह की, और इसमें लूप बनाया। आप में से किसी को अगर मैक्रम थ्रेड का किसी ने काम किया हो तो ज़रूर देखें। मैक्रम का जब हम पॉट हैंगर बनाते हैं तब इस तरह की नॉट लगाते हैं और ये रस्सी जल्दी कटती नहीं है, इसलिए इससे नॉट लगाई है मैंने। ये जो लूप बनाया है ना, अंत में इसी में से धागा पास करके और ऊपर का सिरा खींच लिया जाएगा तो नॉट मजबूत हो जाएगी, नहीं तो प्लास्टिक की रस्सी में नॉट खुलने का डर रहता है। और ये एक साल भी चल जाएगा अगर तो अपनी मेहनत वसूल, क्योंकि वैसे भी फटा कपड़ा तो फेंक ही देते। जुगाड़ के जो पॉट होते हैं वो ऐसे ही साल भर के लिए होते हैं। हम हम कॉटन से भी बनाते हैं, जो गत्ते के खोखे होते हैं उनसे भी पॉट बनाते हैं। जब जब सारे ग्रो बैग भर जाते हैं, गमले भर जाते हैं, सब फुल हो जाता है, तब फिर यह जुगाड़ का काम चलता है। सच मानिए बहुत मज़ा आता है इसमें <laughs> कि हमने कुछ किया और एक पुरानी चीज़ का इस्तेमाल हो गया। देखिए आप, कुछ नहीं किया, बहुत बेहतर ढंग से बांध दिया है और बस।
और हमारे पास एक पुरानी ऊँची कुर्सी पड़ी है, वो भी कबाड़ की तरह पड़ी है और उसमें मैं हमेशा ही इसी तरह यूज करती हूँ हर साल कि उस पर या तो टाइल्स का एक टुकड़ा रख देती हूँ या फिर कुछ भी हार्ड चीज़ रख के और मैं उस पर एक ग्रो बैग रखती हूँ। ये देखिए, मैंने इस बार प्लास्टिक की एक सीट रख दी है और ये तो मैं हमेशा ही करती हूँ, मैंने कई बार बताया है। ये स्कर्ट बहुत लंबा है तो हमने काफ़ी हद तक मोड़ दिया है क्योंकि ज़्यादा मिट्टी भरने से भी क्या फ़ायदा। तो नीचे तो बहुत सारी बेलें और गार्डन का कचरा भर दिया है और ऊपर से हमारी जो तैयार मिट्टी है, हम मिट्टी कैसे तैयार करें ये मेरे चैनल पर आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देखेंगे। फ्री गार्डनिंग क्लासेस के अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। ये देखिए, आपको जितना भरना है, अगर कुछ बड़ा पौधा लगाना है तो इसको हम और ऊंचा भी भर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल इतना ही भरा है क्योंकि जितना ज़्यादा भरेंगे ना तो उतनी मिट्टी भी चाहिए। और मैं बहुत बड़ा पौधा लगाने के मूड में नहीं हूँ। अब अब सर्दियाँ हैं, देखते हैं क्या लगाऊंगी, ये तो सोचा ही नहीं है। अभी तो केवल पॉट रेडी करके छोड़ दिया है और देखिए अब ये पूरा भर चुका है। तो कैसी लगी है जुगाड़, कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।